हाँ जी, बातें कर तो बंद अब। अब सुनो, कहानी सुनो। आज बेसिकली हम लोग यहाँ पे क्यों मिले हैं, CA-INTER के बारे में डिस्कस करने के लिए। एंड होपफुली आप सब लोग फाउंडेशन क्लियर कर ही लोगे या कर चुके होगे, जो भी है। तो हम लोग यहाँ पे CA-INTER को डिस्कस करने के लिए मिले। मैं थोड़ा सा आज पहले थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन दूंगा CA-INTER में क्या क्या है, क्या क्या नहीं है, और सब्जेक्ट हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं। तो CA-INTER में बेसिकली ये साथ साथ लिख लो, आपके दो ग्रुप्स हैं CA-INTER में, group one and group two. CA-INTER में बेसिकली आपके दो ग्रुप्स हो गए, group one and group two. Group one में आपके ये चार पेपर हैं, टैक्स, कॉस्ट, लॉ और अकाउंट्स। ग्रुप टू में जो आपके पेपर हैं that is F M, F M जिसे हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट बोलते हैं, ऑडिट, I T S M जिसे हम आज की डेट में ई I S S M बोलते हैं, और लास्ट is advance accounts. अब आपके पास सबसे पहली बात तो ये ऑप्शन है कि आप ये चारों के चारों या मतलब आठ के आठ एग्जाम नवंबर अठारह में एक साथ बोथ ग्रुप्स देना चाहते हो, या ग्रुप वन नवंबर अठारह में और उसके बाद मई नाइनटीन में सेकंड ग्रुप देना चाहते हो, that is up to you. But अगर आपको रैंक लेके आनी है तो ये आपको सारे एक साथ देने पड़ेंगे, दोनों ग्रुप आप साथ में दोगे तभी आपकी रैंक आएगी, अदरवाइज रैंक सिंगल ग्रुप में नहीं आती है। दूसरी बात, जो आपके ये इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स हैं, हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम है, सारे सब्जेक्टिव पेपर हैं, और ये मान के चलो कि आपको एग्रीगेट, जैसे हमारा पहले होता था, एग्रीगेट फिफ्टी परसेंट होना ही चाहिए और इंडिविजुअली फोर्टी परसेंट हर सब्जेक्ट में होना ही चाहिए, तभी आप पूरा ग्रुप क्लियर कर पाओगे। और अदरवाइज किसी अलग या किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आपके सिक्सटी मार्क्स से ज़्यादा है तो उसमें आपको एग्जेम्पशन मिल जाती है, वो पेपर आपको नेक्स्ट टाइम नहीं देना पड़ता। जैसे फॉर एग्जाम्पल पहले ग्रुप में आपके दो सौ में से वन नाइन्टी बने, लेकिन किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में सिक्सटी से ज़्यादा मार्क्स हैं तो वो दोबारा नहीं देना पड़ेगा, बाकी आपको दोबारा देने पड़ेंगे। पर हमें ऐसा सोचना ही नहीं है। अगर बोथ ग्रुप्स देते हो तो क्या फायदा क्या रहता है आपका? बोथ ग्रुप्स देने का क्या फायदा रहता है? आपको सेट ऑफ मिल जाता है। Set off in the sense कि अगर आपको लगता है कि मेरे फर्स्ट ग्रुप में 40 40, लेट्स सपोज 40 40 40 ही मार्क्स है मेरे पहले ग्रुप के चारों पेपर में एग्जाम्पल, तो आपके 160 हो गए, जो कि 400 में से अगर आप 160 मार्क्स लेके आ रहे हो तो आपका पूरा ग्रुप रह जाएगा, क्योंकि एग्रीगेट 50% नहीं बना। लेकिन अगर उसी तरीके से आप दूसरे ग्रुप में <clears throat> अच्छा स्कोर कर रहे हो 60 60, तो आपका टोटल हो जाएगा 240, 240 और 160 आपका टोटल हो जाएगा 400 आउट ऑफ 800 आपके दोनों ग्रुप क्लियर हो जाएंगे। तो बेसिकली पॉइंट फायदा क्या दोनों ग्रुप देने का कि आपको ज्यादा पेपर मिलते हैं अपने नंबर कवर करने के लिए, नंबर सेट ऑफ हो जाते हैं। अगर आप एक ही ग्रुप दोगे तो आपको उसी में चारों पेपर मिला के 50% चाहिए, लेकिन अगर आप दोनों ग्रुप देते हो तो आठ पेपर मिला के 50% चाहिए। तो कोई एक पेपर खराब हुआ उसकी हम सेट ऑफ दूसरे में कर लेंगे, दूसरा खराब हुआ तीसरे में, तीसरा खराब हुआ चौथे में, और चार खराब हो गए तो अगले चार में, और पांच खराब हो जाए तो आगे आपके लिए बड़ी समस्या है। तो इससे ज्यादा पेपर खराब होने नहीं चाहिए, वैसे इससे ज्यादा होते भी नहीं, अगर आप ढंग से पढ़ोगे एक भी पेपर खराब नहीं होगा। तो ये सेट ऑफ मिल जाता है बोथ ग्रुप्स में आपको साथ में देने का, बोथ ग्रुप्स, ये फायदा है आपको। अब आई चौथी बात, हमारे यहाँ पर टैक्स और कॉस्ट एफएम, अगर आपको पता हो पहले, अभी CA-INTER जब नया सिलेबस आया है तो कॉस्टिंग और एफएम को अलग-अलग कर दिया गया है। पहले टोटल सात पेपर होते थे, चार और तीन, यहाँ पे कॉस्टिंग नहीं था, सिर्फ कॉस्टिंग एंड एफएम पचास पचास नंबर का, सौ नंबर का एक पेपर था। लेकिन अब कॉस्टिंग को अलग से सौ मार्क्स का कर दिया गया है और एफएम को अलग से हंड्रेड मार्क्स का कर दिया गया है। तो टैक्स कॉस्ट ये मैं लेता हूं, मेरे बारे में ऑलरेडी बहुत लोगों को पता ही है। तो मैं एक CA और CS दोनों हूं। लॉ और ऑडिट, लॉ एंड ऑडिट ये आपकी शिवाली मैम लेंगी, she is a CA, CA Shivali Agarwal. Accounts और एडवांस अकाउंट्स ये आपके लेते हैं CA अजय राठी, और EISM ये लेते हैं आपके ऋषभ गौर सर, ऋषभ गौर सर ये आपके लेते हैं। अब हम जो आज मिले हैं, हम बेसिकली मिले हैं टैक्स के डेमो के लिए। हम जो बेसिकली आज मिले हैं, हम लोग टैक्स के पेपर के बारे में हम लोगों को डिस्कस करना है। टैक्स का पेपर आपका हंड्रेड मार्क्स, और अगर थोड़ा सा भी आपको अंदाजा हो आईपीसीसी और फाइनल और इधर से एग्जीक्यूटिव, वैसे मैं ये बात ऑलरेडी बता चुका हूं आप लोगों को, एग्जीक्यूटिव और प्रोफेशनल CS का, CA और CS, इसमें I was rank tenth, इसमें रैंक थर्टीन, इसमें थर्टी सेवन और इसमें फोर्टी थ्री मेरी रैंक है। और रैंक बहुत इजीली आ सकती है, लेकिन आपको पहली बात दोनों ग्रुप साथ में देने पड़ेंगे। और ये अब सीपीटी या फाउंडेशन नहीं रहा जिसमें हम सोचे लास्ट में पढ़ लेंगे, इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस था तो हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। अब आपको मात्र नौ महीने मिलेंगे, सिर्फ नाइन मंथ्स, जिसमें आपको आठ पेपर अगर करने हैं तो आपकी इच्छा है, अदरवाइज चार पेपर करने के लिए नौ महीने आपको मिल रहे हैं। बोथ ग्रुप्स दोगे तो नाइन मंथ्स है, सिंगल ग्रुप दोगे तब भी नाइन मंथ्स है आपके पास। और जिसको इलेवन ट्वेल्थ में जिसके 90 परसेंट है और जिसके इलेवन ट्वेल्थ में चाहे 60 परसेंट ही क्यों ना हो, अब वो सारे बच्चे एक ही लेवल पे हैं, क्योंकि आपने इलेवन ट्वेल्थ के बेसिस पे सीपीटी तो दे दिया। अब जो आठ पेपर हैं वो किसी को कुछ भी नहीं आता, सब जीरो लेवल पे खड़े हैं उस रेस में। तो ऐसा मत समझना कि हमारे सीपीटी में अगर 100 नंबर आ रहे हैं, 105 नंबर आ रहे हैं, हम तो मार्जिन पे ही क्लियर हुए तो हम बोथ ग्रुप्स नहीं दे सकते। ये बहुत बड़ा मिथ लोगों के दिमाग में आता है कि सर हमारे तो सीपीटी में 105 नंबर आए थे, हम कैसे बोथ ग्रुप देते हैं, हम तो नलायक कैटेगरी के लोग हैं। ऐसा नहीं है। जो इंटेलिजेंट कैटेगरी के भी लोग हैं जिनके 185, 190 भी आएंगे, ऐसी बात नहीं है। आप बराबर हो, अब सब बराबर हैं उसके केस में अब, क्योंकि अब रेस सबके लिए जीरो से स्टार्ट हो रही है। आठ पेपर है, आठों के आठों ही, ना तो एक सौ पचासी वाले को आते हैं ना ही एक सौ पांच वाले को आते हैं। तो इन बातों में मत आना, लोग नेगेटिविटी बहुत ज्यादा, क्योंकि देखो मार्केट सिनेरियो क्या है, मार्केट में लोग क्या बोलते हैं, CA दुनिया का सबसे मुश्किल कोर्स है, लेकिन ऐसा जीरो परसेंट है, ऐसा मेरे हिसाब से नहीं है और वो कभी होगा भी नहीं। पढ़ोगे तो कुछ मुश्किल नहीं है, नहीं पढ़ोगे तो सब कुछ मुश्किल है। और लोगों की बातों में आओगे, देखो तुम ये बात कौन बोलेगा CA मुश्किल है, या तो जो खुद CA नहीं है या जिसकी CA हुई नहीं है, यही लोग बोलते हैं CA मुश्किल है। जिसकी CA हो जाती है वो कभी ये नहीं बोलेगा मुश्किल है, वो जरूर बोलेगा सिलेबस बहुत वास्ट है, सिलेबस ज्यादा है, मैं मना नहीं कर रहा, सिलेबस ज्यादा है लेकिन मुश्किल नहीं है, वेरी इजी सिलेबस, बहुत ईजी है। तो अगर रैंक लानी है तो नौ महीने बिल्कुल कंसिस्टेंटली आपको मेहनत करनी पड़ेगी। इसमें अगर आप ये सोचो कि मैं लास्ट में जाके रट लूंगा, नहीं पास हो सकते, हो ही नहीं सकते, ये मेरे से लिख के ले लो आज। लेकिन अगर आप शुरू से पूरा कंसिस्टेंटली मेहनत कर रहे हो तो एक बार में पास हो जाओगे विद रैंक, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर मैं इन चारों में रैंक ला सकता हूँ, आप तो शायद बीकॉम कर रहे होगे साथ में कॉरेस्पॉन्डेंस, मैं रेगुलर कॉलेज कर रहा था, BB bachelor in business economics Khalsa college, साथ में CA साथ में CS, और ये तीन करने के बाद भी मेरी भूख नहीं मिटी, और मैंने इसके बाद भी एमबी और law, masters in business economics और लॉ भी किए। तो अगर मैं कॉलेज के साथ जाके इन चारों में रैंक ला सकता हूँ तो आप तो सिर्फ बीकॉम कर रहे हो आराम से, आपको तो रैंक वन का एम रखना चाहिए अपने दिमाग में। रैंक वन का एम रखोगे तो जाके पचास, पहले पचास में टिकोगे। आप यही सोच के जाओगे कि मैं सिर्फ पास हो जाऊं तो बड़ी समस्या हो जाएगी। इसमें यहाँ पे एक एक दो दो नंबर से पूरी कहानी बिगड़ जाती है और छः छः महीने बर्बाद हो जाते हैं। तो इसलिए अपने दिमाग में नेगेटिविटी बिल्कुल निकाल दो। मैं बार बार इस चीज को क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि हर कोई जीरो लेवल पे है, आप आराम से रैंक लेके आ सकते हो, लेकिन नाइन मंथ्स कंसिस्टेंटली आपको पढ़ना पड़ेगा। अभी बहुत लोग होंगे ऐसे जो तुम्हारे दोस्त हैं, हमारे से इंटर ले रहे हैं CA का, उनसे तुम डिस्कस करना, उनको CA मुश्किल लगती है, क्या लगती है क्या नहीं लगती है। मैं तुम्हें मिलवाऊंगा अभी थोड़ी देर बाद CA INTER के लोगों से, उनसे तुम डिस्कस करो what are their reviews about CA inter. वो हर कोई, कोई भी बच्चा मेरे को नहीं लगता यहाँ पे ऐसा बोलेगा कि मुश्किल है, बोलेगा बस सिलेबस ज्यादा है, आपको कंसिस्टेंट मेहनत करनी है और मुश्किल कुछ भी नहीं है। तो अब हम लोग टैक्स के बारे में स्टार्ट करते हैं। टैक्स का जो आपका सिलेबस है हंड्रेड मार्क्स का, वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, सिक्सटी मार्क्स और फोर्टी मार्क्स।
60 मार्क्स और 40 मार्क्स। 60 मार्क्स में आपका डायरेक्ट टैक्स है और 40 मार्क्स में आपका इनडायरेक्ट टैक्स। 60 मार्क्स में आपका डायरेक्ट टैक्स है और 40 मार्क्स में इनडायरेक्ट टैक्स है। एक बार फटाफट से इसके चैप्टर्स लिख लेते हैं हम लोग। डायरेक्ट टैक्स में आपके क्या-क्या चैप्टर्स हैं, इनडायरेक्ट टैक्स में क्या-क्या चैप्टर्स हैं, फिर हम डिटेल में शुरू करेंगे, अपना चैप्टर नंबर 1 स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले चैप्टर का नाम है basic concepts. Basic concepts. Second is residential status. Third is exempt income. Next point, house property. Next is salary. Next PGBP. Next is capital gain. Next other sources. Next clubbing of income. Clubbing of income. Next set off and carry forward of losses. Set off and carry forward of losses. Set off and carry forward of losses. Next, deductions. Next, filing of return. Next, TDS and advance tax. TDS and advance tax.
और लास्ट टोटल इनकम, लास्ट है टोटल इनकम। अभी जितने भी ये सारे चैप्टर्स हैं, अभी हम लोग डिटेल में और बात करेंगे, इनकी प्रॉपर अपनी एक वेटेज है, मतलब पास्ट टेन अटेम्प्ट्स के बेसिस पे हमने इनकी एक वेटेज बना रखी है जो आते ही आते हैं। अब हम इंटर के सिलेबस के बात करें, सिलेबस ज़्यादा है माना, हमारे पास दो तीन चैलेंजेस हैं। पहला चैलेंज तो ये है कि नाइन मंथ्स में कैसे कंप्लीट करें, और दूसरा उससे बड़ा चैलेंज क्या है कि नाइन मंथ्स में कैसे कंप्लीट करें एग्जाम को फोकस करते हुए। आपको सिलेबस सिर्फ पूरा नहीं करना है एकदम भेड़ चाल में कि भैया ये सब करना है, सब जो बुक में गिवन है, इतनी मोटे हमारे जो गुरु ग्रंथ साहिब में गिवन है वो सब करना है, ऐसा नहीं है। करेंगे हम सारा, लेकिन उसको इस वे में करेंगे एग्जाम ओरिएंटेड, मतलब जो चैप्टर्स मुझे पता है जिनमें से हमेशा क्वेश्चन आता ही आता है, ऑब्वियसली उस पर हम पहले करेंगे और उसकी हम प्रैक्टिस ऑब्वियसली थोड़ी ज्यादा करेंगे एज कंपेयर टू उन चैप्टर से जिसमें से मुझे पता है पांच दस अटेम्प्ट में से एक भी बार क्वेश्चन नहीं आया, तो मैं उस पर टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूंगा। एज कंपेयर टू मैं अपना टाइम वहां व्यतीत करना चाहूंगा जहां पे पेपर में आता ही आता है जिसमें से। तो अभी इन सबकी वेटेज हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। अभी पहले हम लिख लेते हैं इनडायरेक्ट टैक्स में आपका, अभी आपने सुना होगा आजकल बड़ी धूम मची हुई है इनडायरेक्ट टैक्स हमारे देश में जो आया नया जीएसटी, वो आपके सिलेबस में है जीएसटी। और जीएसटी के कौन कौन से चैप्टर्स हमें करने हैं जरा लिखते हैं एक बार। सबसे पहले लिखो इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन के बाद supply under GST, supply under GST. Next value under GST. Next time of supply, time of supply. Next charge of GST. Next tax invoice. Next registration. Next input tax credit. और लास्ट पेमेंट ऑफ टैक्सेस। ये सारे आपके जीएसटी के चैप्टर्स हैं जो हमें डिटेल में कवर करने हैं।
अब आती है बात, सर ये सब तो हमें समझ में आ गया, ये बताओ अभी हम लोग करने कैसे वाले हैं, हमारी क्लासेस का क्या स्केड्यूल रहेगा। ध्यान से समझना क्लासेस का क्या स्केड्यूल रहेगा आपकी। दो से लेके सवा दो घंटे की आपकी क्लास हुआ करेगी, ईदर ऑफ एनी सब्जेक्ट, मतलब चाहे टैक्स हो, चाहे लॉ हो, चाहे अकाउंट्स हो, विदाउट एनी ब्रेक आपकी दो से सवा दो घंटे की क्लास है, जिसमें कि हम लोग क्लास में क्लास के नोट्स बनाते हैं। मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूँगा पिछली, पिछले बैच के नोट्स। ये हमारा पिछले बैच का रजिस्टर है, जिसमें हम लोग बिल्कुल थियोरेटिकली पूरे हर चैप्टर के डायग्रामेटिकली हर चैप्टर के नोट्स बनाते हैं। आप कोई भी उठाओगे हर जगह आपको डायग्राम मिलेगा, क्योंकि सिलेबस इतना सारा है, अगर हम चाहें भी कि हम इसको थियोरेटिकल वे में लिखें आपके लिए बड़ी समस्या हो जाएगी। थियोरेटिकल लिखना इज़ वेरी डिफिकल्ट पार्ट, क्योंकि वो तो बुक में लिखा ही हुआ है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, क्लास में नोट्स बनाएंगे, समझेंगे टॉपिक को ईजिली। उसके बाद आपको हमारी तरफ से दो क्वेश्चन बैंक मिलेंगे। ये है आपका डायरेक्ट टैक्स का क्वेश्चन बैंक। इसमें लगभग मान के चलो कि हजार से बारह सौ सवाल हैं, वन थाउजेंड से लेके बारह सौ, जिसमें से ये मान के चलना कि अप्रोक्सीमेटली हम क्लास के अंदर आठ सौ से नौ सौ क्लास में करने वाले हैं, और इसके अलावा जो बचेंगे वो आपके होमवर्क में जाएंगे और वो आपको खुद प्रैक्टिस करनी है, जो इन्हीं के तरह सेम क्वेश्चन है, बस फिगर्स का फर्क है। इस आठ सौ या नौ सौ सवालों में आपका क्या-क्या मिला हुआ है, मॉड्यूल आपका पूरा कवर्ड है, आपको उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो आईसीएआई से मिलेगा वो पूरा का पूरा कवर्ड है। उसके बाद रिवीजन टेस्ट पेपर आपके निकलता है, आईसीएआई निकालता है, वो पूरा कवर्ड है। इसके बाद अब प्रैक्टिस मैनुअल, पहले एक आईसीएआई प्रैक्टिस मैनुअल निकाला करता था, अब नहीं निकालता, अब वो स्टडी मटेरियल ही निकालता है सिर्फ नए सिलेबस में। तो प्रैक्टिस मैनुअल लेकिन वो पहले निकालता था, अब नहीं निकालता, वो सारी इसमें कवर्ड है। और पास्ट टेन अटेम्प्ट्स के सारे पेपर इसमें कवर्ड हैं। <clears throat> मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये हमारे पास्ट टेन अटेम्प्ट्स के पेपर। अब इसमें नवंबर सत्रह का और लग जाएगा, ये पिछले अटेम्प्ट की बुक है। पास्ट अटेम्प्ट के क्वेश्चंस मई बारह से लेके मई सत्रह तक पिछले दस अटेम्प्ट के इसमें क्वेश्चन पेपर लगे हुए हैं सारे आगे, पास्ट टेन अटेम्प्ट्स के सारे क्वेश्चन लगे हुए हैं। तो मतलब ये मेरा मान के चलो ऑलमोस्ट आप मान के चलो कि इस बुक में से आपको इस बार जो पेपर लगा, मैं इस बार, इस बार की रियलिटी बताऊंगा आपको। अगर पेपर आता है तो आप एक सौ सोलह नंबर का एग्जाम आता है आपका, एक सौ सोलह सर पेपर तो सौ नंबर का होता है, एक सौ सोलह का कैसे आता है? पहला क्वेश्चन कंपलसरी होता है बीस नंबर का, और उसके बाद छह क्वेश्चन होते हैं सोलह मार्क्स के, जिसमें से आपको कोई पांच करने होते हैं। तो पांच करोगे तो सिक्सटीन फाइव जो एटी और बीस नंबर, ये सौ नंबर का पेपर आपका ऐसे कवर होता है। आपको एक सौ सोलह नंबर का पेपर आता है, लेकिन करना सौ का होता है। एक सौ सोलह में से एक सौ सोलह नंबर का पेपर हमारी बुक में से है। आप पिछला पेपर उठा लो नवंबर सत्रह का, आपको गूगल कर लो मिल जाएगा, और हमारी बुक आप यहां से कैरी कर लो, आपको मिल जाएगी, बुक भी यहां से मिल जाएगी। एक सौ सोलह में से एक सौ सोलह नंबर का पेपर सेम डिट्टो सवाल हमारी बुक में से है। ये आप ले जाओ, आप बुक भी ले जाओ और गूगल से नेट से डाउनलोड करो नवंबर सत्रह का पेपर उसका और इस बार तुम रिजल्ट देखना और जो भी देखना बहुत अच्छा आने वाला है, क्योंकि हमने क्लास में बहुत प्रैक्टिस किया उस चीजों की और सेम डिट्टो सवाल हमने सब जब सब कुछ ही कवर कर लिया तो इससे बाहर से कहीं आने की कोई चांसेस नहीं है। तो ये हमारे क्लास का शेड्यूल रहेगा, हम ये सब कुछ कवर करेंगे, हमारी बुक में सब कुछ कवर्ड है। सिमिलरली ये जीएसटी, ये जीएसटी का आपका क्वेश्चन बैंक है, CA-INTER, ये जीएसटी का क्वेश्चन बैंक है और इसमें लगभग मान के चलो जीएसटी में हर चैप्टर पे 50 क्वेश्चन तो सॉल्व है। अगर मान के चलो 10 चैप्टर है तो 500 क्वेश्चन तो सॉल्व हो गए, हर चैप्टर पे 50 क्वेश्चन सॉल्व है मिनिमम। और उसके बाद 100 क्वेश्चन ऐसे हैं जो अनसॉल्व है कंपलसरी, मतलब ये मान के चलो ये 600 क्वेश्चन। जीएसटी तो खैर इस बार पहली बार आएगा, अभी मई 18 में अभी तक जीएसटी का कोई एग्जाम नहीं हुआ। ये भी मेरा ओपन चैलेंज है, ये मान के चलना 40 में से कम से कम 32 से 36 नंबर का पेपर मिनिमम बोल रहा हूं मैं, मिनिमम होगा, वैसे पूरा ही लगेगा जितना मुझे पता है। 32 से 36 नंबर का पेपर हमारी बुक में से क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ये मेरी गारंटी है। अभी आप पेपर होगा मई 18 में, आप देखना, आपका तो खैर नवंबर 18 में है, मई 18 में पेपर होगा, इस बुक में से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं लगने वाला है, क्योंकि उसका रीजन है, हमने कोई चीज छोड़ी नहीं है, सब कुछ ही हम मिला दिया, सब कुछ अपनी तरफ से भी हमने कुछ एडिशंस किए हैं, कुछ प्रैक्टिस के क्वेश्चंस निकाले हैं, बहुत चीजें हैं इसमें, बहुत मेहनत के बाद ये बुक बनाई गई है जीएसटी की। तो ये हमारी क्लास का एक शेड्यूल रहेगा, क्लास में हम सारी चीजें कवर करेंगे, नोट्स बनाएंगे, सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे। दूसरी बात, खैर आप लोग तो यहाँ पे हुई, एक बहुत बड़ा फैक्टर जो यहाँ पे आपको मिलेगा वो है स्मॉल बैच साइज का, बहुत बड़ा फैक्टर है ये। मतलब जो लोग भी, आप भी कहीं और भी अगर क्लासेस लेने का प्लान करते हो तो आपके लिए समस्या क्या होगी, अभी तक तो सीपीटी था या फाउंडेशन था तो उसमें इलेवन ट्वेल्थ था, कहीं प्रॉब्लम भी आई तो वो ऑलमोस्ट हम खुद ही सॉल्व कर लेते हैं, हमारे आसपास का बच्चा सॉल्व कर देता है अगर हम टीचर तक नहीं भी पहुंच पा रहे हैं तो, जिनकी बैच साइज ज़्यादा है। अगर आप 400-500 बच्चों के बैच में पढ़ रहे हो, बैच साइज ज़्यादा है, तो वहाँ ये समस्या आएगी। आपको सबसे बढ़िया पॉइंट यहाँ पे यही है कि स्मॉल बैच साइज है। इस बार हमने एक चीज़ और निकाली है कि आप 8 से 10 रात को डाउट सेशन के लिए इस नंबर पे मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हो। मतलब हमने उसके लिए अलग से एक टाइम निकाला है, हर टीचर आपको इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करोगे, ये खैर ये तो मेरा नंबर है, इस नंबर पे आपको टैक्स और कॉस्ट के कोई भी डाउट आ रहे हैं, अदरवाइज हम तो फेस टू फेस हैं, ये बात उनके लिए एप्लीकेबल है जो लोग हमारी सैटेलाइट क्लासेस या रिकॉर्डेड क्लासेस ले रहे हैं, उनके लिए भी हमने ये प्रोविजन बना दिया कि आप, क्योंकि नॉर्मली और किसी जगह पे भी जाओगे सैटेलाइट क्लासेस जहाँ रिकॉर्डेड क्लासेस चलती हैं वहाँ पे डाउट नहीं लिए, डाउट डाउट की बड़ी प्रॉब्लम आती है, तो हमने उनके लिए भी ये प्रोविजन बनाया था। खैर तुम तो फेस टू फेस हो, तुम्हारे लिए तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, तो उनके लिए भी प्रोविजन है कि वो इस नंबर पे कभी भी व्हाट्सएप करके डाउट्स ले सकते हैं। लेकिन डाउट्स आएगा क्यों नहीं, क्योंकि हम 800-900 क्वेश्चन जो क्लास में कवर करेंगे उसी पे बेस है, बस फिगर्स ही चेंज है। अगर डाउट आ रहा है इसका मतलब कैलकुलेटर में कहीं दिक्कत है, बस, और कोई डाउट नहीं आएगा, कॉन्सेप्चुअली कोई डाउट नहीं आने वाला, क्योंकि हम सारे कवर कर लेंगे क्लास में, उसकी टेंशन ही नहीं है अपने को।
ठीक है। तीसरी बात, बुक्स वगैरह सब कुछ यहीं से है, सारे टीचर्स आपको पता है, आप तो खैर जो लोग हमसे सीपीटी में क्लासेस लिए हैं तो दे आर वेल रूबरू विद अस, उनको हमारे बारे में पता ही है, और उनके कुछ फ्रेंड्स यहाँ पे ऑलरेडी इंटर में ले ही रहे हैं क्लासेस। तो बेस्ट आपके लिए ऑप्शन यही है कि यहाँ पे मैं आपको पहली, हमारा जो बैच बनता है वो 80 से 100 या मैक्सिमम 110, ये हमारा बैच जाता है यहाँ पे। It is far more lesser than what you are seeing in the market कि 400-500 बच्चों के बैच से तो एटलीस्ट बढ़िया है कि हम एटलीस्ट अपने डाउट पूछ पाएंगे अगर कुछ होते हैं तो। Otherwise second third point is कि आपको जो ये बैकअप है, कोई भी क्लास मिस होती है तो आपको बैकअप अवेलेबल है, आप कभी भी आके बैकअप ले सकते हो, घर पे ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बैकअप के लिए। और बाकी <clears throat> क्लासेस लोगे उसके बाद आपको पता लग ही जाएगा। और सबसे बड़ी बात जो फीस की बात है, देखो ये भी एक पॉइंट है, कहीं ना कहीं एक रीजनेबिलिटी भी होनी चाहिए। माना कि बहुत वेल एस्टैब्लिश टीचर्स भी अवेलेबल है मार्केट में, हर चीज़ में हर चीज़ अवेलेबिलिटी है, बट एक रीजनेबल फीस जो आपको यहाँ पे मिल जाएगी वो शायद ही कहीं पे मिलेगी। ये बात आप खैर खुद ही समझदार हो, चेक कर सकते हो मार्केट में, रीजनेबिलिटी है फीस में, हर चीज़ अवेलेबल है, हर चीज़, तो उसके लिए आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी आप रिव्यूज़ अपने CA-INTER के फ्रेंड से ले सकते हो। अभी हम लोग शुरू करते हैं हमारा <clears throat> टैक्स का, डायरेक्ट टैक्स शुरू करते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट्स। और आज हमारा ये चैप्टर ऑलमोस्ट 70% खत्म हो जाएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट्स। तो एक काम करते हैं, अब हम लोग हेडिंग डालते हैं। सबसे पहले टैक्स का थोड़ा बेसिक समझना पड़ेगा अपने को, उसके बाद हमारा चैप्टर नंबर 1 शुरू होगा। तो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर 1, बेसिक कॉन्सेप्ट्स।